Hi everyone, welcome to calculus with IJ तो हमारी series of 5 में हम 5 बहुत जादा important questions करते हैं तो आज मैं लाई हूँ LPP के 5 different questions different questions मतलब एक दूसरे से different questions है जिससे LPP के सारे concepts and सारे जो type के cases हैं वो cover हो जाएंगे and ये series को follow करते रहो to score 100% in your board exams तो start करते हैं first question है minimize z is equal to minus 3x plus 4y subject to this दो हमें inequalities given है जो minimize करना होता है उसको बोलते है objective function और ये जो given होते है conditions इनको बोलते है constraints और xy greater than or equal to 0 का मतलब है कि हमारा जो graph है first quadrant में ही जाएगा xy दोनो positive होने चाहिए तो इनको बोलते है non negative restrictions और xy को बोलते है decision variables सबसे बहले हमें क्या करना होता है objective function को minimize करना है तो पहले तो graph को plot करना होगा x plus 2y less than or equal to 8 का table बना लेते हैं जब इसका table बनाएंगे तो एक बार क्या किया करो एक बार x को 0 ले लिया करो और एक बार y को 0 ले लिया करो अगर हम x को 0 लेंगे तो y आएगा 4 y को 0 लेंगे तो x आएगा 8 ये दो points आ गए सबसे बहले हम इनको plot करते है 0,4 x is 0 y is 4 गया 0,4 and x is 8 y is 0 8,0 पूरी inequality है और साथ में equal to sign है तो proper line draw करनी है तो अगर सिरफ inequality होती तो हम dotted line draw करते और graph के उपर हमेशा equation लिखनी है in equation नहीं लिखनी equation लिखनी है is equal to sign के साथ अब हमें देखना होता है कि इसका shaded region किस side है feasible region whether it is towards this or away from this तो सबसे बहले देखो ये जो पूरी line है ये पूरे graph को दो planes में divide कर रही है एक यो नीचे वाला है और एक ये उपर वाला है इनको बोलते है half planes दो half planes में divide कर रही है तो check करने के लिए हम कोई भी point ले लेंगे generally हम 0,0 लेते हैं अगर 0,0 में से line pass कर रही हो तो फिर कोई और point ले सकते हो ये x-axis पे ये y-axis पे 0,0 पुट करके देखेंगे 0 is less than or equal to 8 x को भी 0 पुट किया y को भी 0 पुट किया तो 0 less than or equal to 8 आया तो हमें देखना है कि वो actually true है ये false है अब obviously 0 तो less than 8 होता है that means this is true से चेक किया न उस point की ओर होगा उस half plane में होगा जिसमें वो point लाई करता है तो पहले न नीटली हम इसका feasible region ऐसे कर लेते हैं बहुत जादा shading करने से क्या होगा untidy बन जाएगा डाइगरा तो ये तो हो गए हमारी first line अब second है 3x plus 2y less than or equal to 12 तो इसमें एक बार x को 0 लेंगे और एक बार y को 0 लेंगे x को 0 लेंगे तो y आएगा 6 y को 0 लेंगे तो x आएगा 4 तो ये हमारा एक point आ रहा है 0,6 so this is 0,6 और एक आ रहा है 4,0 4,0 तो ये हमारी line बनेगे कुछ ऐसे इसके ओपर equation लिखने है 3x plus 2y is equal to 12 अब इसका shaded region वैसे ही हमें check करना है 0,0 पुट करेंगे 0 is less than or equal to 12 तो इसका shaded region भी towards 0,0 लाए करता है मतलब इस side लाए करता है उसके बाद हमें देखना होता है common shaded region क्या है common shaded region मतलब जो दोनों का shaded region होना चाहिए तो common shaded region जो हमारा आएगा जिसमें दोनों क्या है ये वला आएगा common shaded region के हमें देखने होते है corner points तो एक तो corner point ये है एक इसका corner point ये है और एक ये है और एक ये है मतलब ये वला 4,0 एक हो गया 0,0 4,0 हो गया यहाँ पे 0,4 हो गया ये नहीं हमें पता तो अगर diagram से पता चलता है ये approximately 2,3 आ रहा है बट क्यूंकि मैंने graph पे नहीं बनाया तो अगर नहीं पता चलता तो क्या करो ये दो equations हैं ना दोनों को solve करके देख लो जैसे x प्लस 2y is 8 क्योंकि दोनों का point of intersection है 3x प्लस 2y is 12 दोनों को subtract कर लो जब हम subtract करेंगे तो minus 2x is equal to minus 4 आएगा x की value आएकि 2 x को जब हम इसमें पहले वाले में 2 पुट करेंगे तो 2y आएगा 6y की value आएकि 3 तो ये point है 2,3 ये वारा पूरा graph बन गया corner points आगे 1,2,3,4 4 corner points आगे अब हम हमी इसको minimize करना है objective function को तो हम क्या करेंगे इस method को तभी corner point method बोलते हैं क्योंकि इसमें हम corner point से check करते हैं and value of z corner point है 100 1 है 4,0 1 है 2,3 और 1 है 0,4 z की value निकालेंगे पहले 00 put करके तो 0 आएगी 4,0 put करेंगे तो minus 12 आएगी 2,3 put करेंगे तो यह आएगा minus 6 plus 12 which is 6 0,4 put करेंगे तो 16 आएगी हमें देखना क्या है minimize करनी है value तो minimum value किस पर आ रही है minus 12 आ रही है तो value of z is minimum at 4,0 and minimum z is minus 12 अब है हमारा question number 2 minimize z is equal to x plus 2y subject to यह objective function है इसको भी minimize करना है subject to यह दो constraints given है और यह है non-negative restrictions non-negative restrictions का मतलब होता है कि हमें first quadrant में ही plot करना है 2x plus y greater than और equal to 3 के case में हम क्या करेंगे जैसे एक बार x को 0 ले लो एक बार y को 0 ले लो x को 0 लेंगे तो y 3 आएगा y को 0 लेंगे तो x आएगा 3 by 2 which is 1.5 तो इस case में जो हमारे points होंगे एक तो 0,3 है so this is 0,3 और यह 1.5,0 तो यहां पे कुछ आएगा 1.5,0 अब हमें देखना है इसका shaded region क्या है तो इसका shaded region क्या है तो उसके लिए हम 0,0 लेंगे जब 0 put करेंगे 0 greater than और equal to 3 आएगा तो 0 greater than और equal to 3 तो नहीं होता तो जैसे यह line इसको 2 half planes में डिवाइट करें यह half plane और यह half plane इस half plane में आ रहा है 0,0 इस half plane में 0,0 नहीं आ रहा क्योंकि हमने 0,0 से चेक किया और false आया तो 0,0 वाला half plane नहीं आएगा true होता तो 0,0 वाला आता false है तो इसका जो shaded region होगा यह इस side होगा अब हम दूसरी line का graph बनाते हैं दूसरी line में यहाँ पे भी एक बार x को 0 ले लो और एक बार y को 0 ले लो x को 0 लेंगे तो y की value आएगी 3 y को 0 लेंगे तो x की value आएगी 6 तो 0,3 एक point हो गया तो यह तो same ही हो गया and 6,0 is second point तो यहाँ पे जब हम इसको line को plot करेंगे line की equation लिखनी है उपर x plus 2y is equal to 6 पिछले वाले में भी लिखनी थी तो यहाँ पे भी 0,0 पुट करके देखेंगे तो 0 greater than or equal to 6 आ रहा है which is not true तो इसके इस half plane में 0,0 आ रहा है उसमें नहीं आ रहा है तो इसका shaded region भी इस side जाएगा तो इसमें तुम लोग देख सकते हो कि जो common shaded region है यहाँ से start हो रहा है यहाँ तक जा रहा है क्योंकि इस line का भी उस side है इस line का भी उस side है तो common shaded region is like this and इस case में we are getting only two corner points 0,3 and 6,0 अब हम corner points में put करके देखेंगे तभी इस method को corner point method बोलते है तो 1 तो है 0,3 और 1 है 6,0 and value of z निकालेंगे z is x plus 2y जब हम 0,3 पुट करेंगे तो ये 6 आएगा 6,0 जब हम put करेंगे तो भी 6 आएगा तो इसकी minimum value या maximum value कुछ भी समझ लो बट ये minimize करना है तो एक ही value आ रही है 6 बट इस case में अब देखो यहाँ पे एक different चीज है ये region है unbounded region जो हमारा पिछला question था उसमें bounded region था bounded था मतलब उसकी पूरी एक proper boundary थी ऐसे करके तो this was bounded region पर इस case में हमारा आ रहा है unbounded region तो यहाँ से तो है बट उपर से कहा तक जा रहा है वो तो infinity तक जाएगा तो unbounded region जब भी आता है तो उसमें हमें एक step और करना होता है कौन से step करना होता है यह जो minimum value आई है 6 हम check करेंगे कि यह actually minimum value है तो उसके लिए हम क्या करेंगे जो objective function है x plus 2y यह given है हम check करेंगे कहीं वो 6 से छोटी value तो नहीं दे रहा है तो यह minimum value है तो x plus 2y less than 6 लेके हमने एक और inequality बना ली अगर maximum value निकालनी होती तो हम x plus 2y greater than 6 लेते कि उससे कोई maximum value तो नहीं है तो यहाँ पे फिर से बता रही हूँ जब भी unbounded region आता है तो हमें एक step extra करना होता है अगर इसमें minimum करना है तो objective function जो भी minimum value आई है तो objective function लेना है and less than that value लेना है और check करना है कि उससे minimum कोई value है या नहीं तो check करने के लिए सबसे पहला काम तो है graph को plot करना तो वैसे ही करेंगे दो values लेंगे x को 0 लेंगे y3 आएगा y को 0 लेंगे तो x6 आएगा पर इसमें हम देख रहे हैं कि जो value बन रही है कौन सा color यूज करें ताके different लगे 0,3 ये 0,3 और 6,0 जो हमारा already region है उसी region में आ रहा है उस region को cross नहीं कर रहा उसकी boundary पे ही आ रहा है अगर उसकी boundary पे ही आ रहा है या उसको cross नहीं कर रहा होता या इस side कहीं पे आता होता तो हमारी verify होगी जो minimum value है वो same ही है जो हमने ली है supposing ये region इस shaded region को cross करता कहीं पे जैसे ऐसे आ जाती value और इसको cross कर देती ऐसा भी हम एक case करेंगे question में तो उस case में हम बोलते कि there is no minimum value जो हमने नई वाली inequality बनाई है इसकी जो inequality बनानी है वो dotted बनानी है क्योंकि ये सिरफ in equation है अगर equal to sign होता था हम पूरी line बनाते क्योंकि यहाँ पे already बहुत सारी colors थे तो इसको dotted line से बनाना था तो यहाँ पे क्योंकि ये उसके already जो feasible region आया था उसको cross तो नहीं कर रहा that means जो हमारा answer आया वही ठीक है तो minimum z is equal to 6 at at line segment joining 0, 3 and 6, 0 at all points of line segment joining 0, 3 and 6, 0 इस वे में answer देना है so अब है हमारा third question maxima z is equal to minus x plus 2y subject to constraints this x plus y greater than or equal to 5 x plus 2y greater than or equal to 0 y greater than or equal to 0 x greater than or equal to 3 x is equal to 3 जो line होती है वो parallel to y axis होती है और x is equal to 3 से pass करती है इसका shaded region आएगा इस side इस side क्यों आएगा क्योंकि इस side बड़ा है 3 से values 3 से कम उस side होती है और हमें बड़ी वाली values चाहिए और अब है दूसरा x plus y greater than or equal to 5 जब हम इसका table बनाएंगे यह तो बहुत simple है एक बार x को 0 ले लो y 5 आ जाएगा y को 0 ले लो x 5 आ जाएगा तो 0 5 and 5 0 यह 2 points आ रहे हैं हमारे पास और यह बनेगा ऐसे जो line बनेगी इसके ओपर लिख देंगे x plus y is equal to 5 अब इसका shaded region देखेंगे 0 0 put करके देखें 0 is greater than or equal to 5 0 तो 5 से बड़ा नहीं होता तो which is false अब इस line के इस side 0 0 है तो अगर false आता है तो 0 0 वाली side नहीं आएगा इसका shaded region उसे opposite side आएगा जिसमें 0 0 नहीं है तो इसका shaded region भी बाहरवाली side आ रहा है So हमारा next constraint है यहाँ पे 6 होगा x plus 2 y greater than or equal to 6 तो इसमें हम क्या करेंगे एक बार x को 0 ले लो और एक बार y को 0 ले लो x को 0 लेंगे तो y आएगा 3 y को 0 लेंगे तो x आएगा 6 तो हमारे points बन रहे हैं एक तो 0 3 और दूसरा है 6,0 So जब हम यह हाँ पे होगा x plus 2 y is equal to 6 जब हम इसका shaded region देखेंगे 0 is greater than or equal to 6 0 greater than or equal to 6 is false तो इसका region भी towards 0 0 ले आएगा away from 0 0 आएगा तो इस side वाला आ रहा है इसका region अब हमें देखना है कि हमारा common region क्या है yellow line का इस side आ रहा है green और blue lines का उपर वाली side आ रहा है तो हमारा common shaded region यहां से start हुआ यह बना यह और यह तो ऐसे बना हमारा common shaded region तो एक तो point corner point यह आ रहा है A इसको मैं B ले ले लेते हूँ इसको C ले ले लेते हूँ C is 0,6 और जो B point है वो 4,1 है जो graph से पता चल रहा है और A point होगा क्योंग यह 3 में से जा रहा है तो 3,2 होगा नहीं तो solve करके देख सकते हो जैसे दोनो inequalities को ना यह green और blue line red line green और yellow line को solve करके A आ जाएगा और इसको solve करके वैसे भी जब graph पे मना होगे तो बिल्कुल clear cut आएगा ओके यह मैंने गलती से 6,0,6 लिख दिया तो अब हम चेक करेंगे के corner points पे हमें चेक करना है maximum value कौनसी है तो corner points है हमारे एक तो A है 3,2, B is 4,1 and C is 6,0 और हमें value of Z निकालनी है Z is minus X plus 2Y तो जब हम इसमें minus 3 plus 4 तो यह value आएगी 1 और जब हम 4,1 पुट करेंगे तो minus 4 plus 2 यह आएगा minus 2 जब हम 6,0 पुट करेंगे तो minus 6 plus 0 यह आएगा minus 6 maximum value is 1 बट इस case में देखो फिर से हमारा unbounded region आ रहा है क्योंकि हमारा जो region जा रहा है this is unbounded region ऐसे जा रहा है तो unbounded region जो होगा तो उस case में हमें एक extra step करना होता है कि हमें check करना होता है कि यह जो हमारी maximum value आई है क्या वो वाकई maximum है या उससे भी बड़ी कोई value उसमें लाए करती है तो उसके लिए हम क्या करेंगे मैं इस side से हटा रही हूँ तो उसके लिए हम क्या करेंगे जो हमारा objective function है यह objective function is minus x plus 2y क्योंकि maximum value 1 आ रही है तो हम check करेंगे कि उससे बड़ी कोई value दे रहा है या नहीं तो greater than 1 लेंगे अगर minimum निकाल नहीं होती तो less than 1 लेते अब हम इसका graph plot करेंगे x को 0 ले लो y हो जाएगा half या फिर ऐसे कर लो एक बार y को 0 ले लेते है तो x हो जाएगा minus 1 और x को 0 ले लो कोई बड़ी values ले लेते हैं actually negative वाली side नहीं हम जाते तो हम जरूरी नहीं है कि 0, 0 लेके ही करना है हम कोई भी values ले सकते हैं normal हम graph को plot करते हैं तो जब हम graph को plot करेंगे यह आएगा x minus x plus 2y is equal to 1 है न तो x की value आएगी 2y minus 1 मतलब x को side ले जो plus x हो जाएगा 2y minus 1 तो अब क्या करो y को ले लो कुछ y को 2 ले लो तो 4 minus 1 is 3 x की value आएगी 3 अब y को 3 ले लो 6 minus 1 x की value आएगी 5 अब हम इसको plot करेंगे तो इसको plot करने के लिए एक तो 3, 2 point है 3 and 2 यहाँ पे आ रहा है यह point है sorry this is 3, 2 यह वाला point आ रहा है और दूसरा है 5, 3 तो 5, 3 आ रहा है यहाँ पे एक और point ले ले लेते हैं अगर हमें clear cut नहीं पता चलता जैसे वैसे अगर line बनाएंगे तो line यहाँ से आएगी देखते हैं y axis को कहाँ पे cut कर रही है तो x को 0 ले लेते हैं x को 0 लेंगे तो y आएगा half तो यह line कुछ ऐसे आ रही है इसको हमें ना dotted line बनाना था मैंने फिर से solid बना दी so this should be dotted line क्योंकि सिरफ inequality है तो ऐसी line बनाएंगे अब देखो जो हमारा red वाला region आ रहा था वो सारा feasible region था और इस case में जो हमने inequality से extra वाला case लेके check किया तो वो हमारी graph जो है inequality जो है वो shaded region में से pass कर रही है अगर वो shaded region में से pass कर रही होती है तो उस case में हमारा answer होता है there is no maximum value जैसे पिछले question में हमने किया था कि जो हमने extra point से ये graph मनाया था वो shaded region को cross नहीं कर रहा था उसकी boundary पे था तो उस case में जो हमारी already value आई थी वही answer था बट इस case में जो हमने extra वाला case से check किया है तो हमारे shaded region को वो cross कर रहा है तो इस type का जब case होता है अगर shaded region को cross कर रहा हो तो उस case में हम लिखते है there is no maximum value अब है हमारा question number 4 minimize and maximize z is equal to 5x plus 10y subject to ये 3 constraints हमें given है and non-negative restrictions given है तो सबसे पहले जो first वाली line है x plus 2y less than or equal to 120 तो इसमें देखो obviously 1, 2 जैसी values तो नहीं ले सकते क्योंकि वो बहुत ज़्यादा graph पे कैसे लिखेंगे तो x को हम ले लेते है अगर x को हम 0 ले ले तो y की value हो जाएगी 60 y को 0 ले ले लेते हैं तो x की value हो जाएगी 120 तो इस पे हमें 20 का scale लेके करना पड़ेगा 20, 40, 60, 80, 100, 120 इससे बड़ी value आएगी तो plot कर लेंगे यहाँ पे भी 20, 40, 60, 80, 100 तो सबसे बहले 0 के साथ 60 ये value आ रहे है and 120, 0 so this is 120, 0 तो यह हमारा graph बन रहा है ऐसे और इसके ओपर x plus 2y is equal to 120 लिखना है अब इसका feasible region देखने के लिए shaded region देखने के लिए हम क्या करेंगे 00 put करेंगे 0 is less than or equal to 120 जो के true है अगर true होता है तो 00 इस half plane में लाए करता है तो इसका जो shaded region होएगा वो इस side होएगा towards 00 अब है second line x plus y greater than or equal to 60 तो इसमें तो साफ दिख रहा है के हमारे दो ही points है 60,0 and 0,60 0,60 यहाँ पे आएगा वो same ही आ रहा है then 60,0 is this point तो यहाँ पे जब हम लगाएंगे यह होगा इसका shaded region अब किस side आएगा 00 put करके देखो 0 is greater than or equal to 60 बढ़ 0 तो 60 से बढ़ा नहीं होता तो इसका shaded region उस side जाएगा बाहर वाली side उसका अंदर वाली side आ रहा था अब हम देखते है third line का x minus 2y greater than or equal to 0 तो x minus 2y greater than or equal to 0 में देखो अगर हम x को 0 put करें तो y भी 0 आ जाएगा मतलब this line passes through 00 only तो यहाँ पर x is equal to 2y है उस way से values ले ले लेते हैं y को हम ले लेते हैं 40 ले लेते हैं तो x हो जाएगा 80 एक और लेके देख लेते हैं y को हम ले लेते हैं 20 x हो जाएगा 40 तो एक तो आ गया 0 0 और 80 80,40 यह कुछ यहाँ पर आएगा so this is 80,40 और 40,20 यह यहाँ पर आएगा तो ऐसे बन रे लाइन और इसका shaded region देखते हैं अब इसका shaded region देखने के लिए हम 00 से check नहीं कर सकते क्योंकि 0 greater than 0 से हमें क्या बता चलेगा तो हम इसमें क्या करेंगे कुछ और point ले लेते हैं जो के इस line पर नहीं लाए करता है 20,0 ले लेते हैं तो 20,0 देखो x-2y greater than or equal to 0 है मैं 20,0 से check करें हूँ जो के x-axis पर लाए करता है x की जगा 20, y की जगा 0 तो 20 greater than or equal to 0 आ रहा है which is true तो अब इस line के इस half plane में 20,0 है उस half plane में नहीं है क्योंकि ये true आ रहा है तो इसका shaded region आएगा इस side अब अगर ध्यान दो यहाँ पे जो हमारा common shaded region आ रहा है yellow line का इस side है green का उस side है, blue का नीचे वाली side है तो हमारा shaded region ये कुछ ऐसे आ रहा है तो इसके जो corner points है एक तो ये है which is 60,0 और एक ये point है जो के क्योंकि graph से तक clear cut नहीं पता चल रहा वट ये yellow line का point है तो yellow line x-axis को cut कर रही है तो y वहाँ पे 0 होगा तो ये होगा 120,0 अब हमारा एक shaded region ये आ रहा है और एक ये आ रहा है तो इसको अगर हम देखेंगे ये हमने already लिया था 40,20 लिया था so this is 40,20 अब ये वाला region ये region क्योंकि अगर graph में plot करोगे graph में clear cut आएगा तो मैंने graph में तो plot नहीं किया तो ये actually yellow and blue का point of intersection है yellow line थी x plus 2y is equal to 120 और blue वाली line थी x minus 2y is equal to 0 तो मैं इसको solve करके देख रही हूँ x की value आएगी 60 x अगर 60 आएगा तो y की value आएगी क्योंकि x is 2y तो y की value आएगी 30 so this point is 60,30 तो ये 4 corner points आगए हमारे 60,30, 40,20 60,0 and 120,0 अब हम obviously corner point method यूज करेंगे corner points है 40,20 60,30 60,0 120,0 and इसमें हम निकालेंगे value of z z है हमारा 5x plus 10y यहीं पर लिख लेती हूँ 5x plus 10y जब हम 40,20 पुट करेंगे 5 x 40 is 200 plus 200 तो यह आएगा 400 और जब हम 60,30 पुट करेंगे तो 300 plus 300 यह आएगा 600 60,0 पुट करने से 6 x 5 यह 300 आएगा तो इसमें हमें निकालना है minimize भी करना है maximize भी करना है तो इसमें हम देख सकते हैं कि minimum value तो आ रही है 300 और maximum value तो आ रही है 600 आ रही है बट 2 points पे आ रही है तो इसको हम लिखेंगे कैसे तो सबसे बहले minimum value क्योंकि 300 आ रही है तो minimum z is equal to 300 at 60,0 और maximum value 2 points पे आ रही है maximum z is equal to 600 at क्योंकि 2 points पे आ रही है 60,30 and 120,0 तो इसको लिखना कैसे होता है at all points of line segment joining तो किस-किस पे आ रही थी 60,30 and 120,0 तो यह answer इसका इस वे से देना है तो हमारा एक वो question भी cover हो गया जिसमें हमें simultaneously maximize minimize proof करना था अब है हमारा आज का last question maximize z is equal to x plus y subject to x minus y less than or equal to minus 1 minus x plus y less than or equal to 0 तो x minus y less than or equal to minus 1 इसमें मतलब points जो लेते हैं न क्या करेंगे के values लेंगे x minus y is equal to minus 1 तो x plus 1 is equal to y इस वे से ले लेंगे 0 से नहीं put करके लेंगे क्योंकि negative वाली side values आ जाएंगी हमें x y greater than or equal to 0 चाहिए तो x को 0 ले लो तो y की value आएगी 1 x को 1 ले लो तो y की value आएगी 2 अब दूसरा है minus x plus y less than or equal to 0 मतलब x minus x plus y is equal to 0 तो y is equal to x तो इसमें तो same ही points आएंगे 0 0 से pass करेगा 0 0 1 1 2 2 तो इसके graph में हमें ज्यादा कोई values plot करने की जुरूद नहीं है यह हो जाएगा 1 2 3 और यहाँ पे भी 1 2 3 अब हम first वाली line plot करते हैं 0,1 यह आ गया and 1,2 इदर से आ गया तो यह line हमारी बन गई ऐसे x minus y is equal to minus 1 so this line is like this अब इसमें देखो shaded region plot करने के लिए हम क्या करेंगे 0 0 put करके देखेंगे 0 is less than or equal to minus 1 0 तो छोटा नहीं होता minus 1 से 0 minus 1 से बड़ा होता है so this is false अगर यह false है तो इसका region जो है towards 0 0 नहीं आएगा away from 0 0 आएगा अब हम दूसरी line plot करते हैं तो दूसरी line में था 0 0 1 के साथ 1 2 के साथ 2 तो यह line कुछ ऐसे जा रही है minus x plus y is 0 तो इसमें हम shaded region के लिए obviously 0 0 से चेक नहीं कर सकते 2,0 से चेक कर लेते हैं minus x plus y less than or equal to 0 था 2,0 से चेक कर रहे हैं तो minus 2 plus 0 is less than or equal to 0 minus 2 less than or equal to 0 which is true minus 2 तो छोटा होता है 0 से तो 2,0 इस साइट था तो इसका shaded region towards 2,0 आएगा यह वाला region आएगा अब इसमें देख सकते हो कि दोनों ही lines का कोई भी common bounded region नहीं है तो हमें maximize करना था तो हम लिखेंगे no common feasible region feasible region कोई भी नहीं है यह no common लिख सकते हो यह no feasible region लिख सकते हो that means there is no maximum value तो यह LPP के 5 questions थे जिसमें मैंने सारे cases cover किये हैं जिसमें unbounded region आ रहा है तो उसके साथ कैसे deal करना है उसमें भी 2 cases लिए है then अगर ऐसा कोई भी common region नहीं आ रहा तो कैसे करना है अगर 2 same points पे maximum value आ रही है तो कैसे करना है तो इससे पूरा LPP का जो graph plotting है अच्छी तरह से revise हो गया है तो keep on following the series to score 100% in your board exam and please don't forget to like, share and subscribe thank you for watching